Hey friends, welcome back to Vides Yatra channel. मैं हूँ मयूरी। अभी आपको पता होगा कि सबके ट्वेल्थ के एग्ज़ाम्स के रिज़ल्ट आ गए हैं और सब में से बहुत सारे स्टूडेंट ऐसा भी सोच रहे हैं कि हमें आउट ऑफ इंडिया पढ़ने जाना है। तो this is the right time. आप सोच रहे हो कि आपको बाहर जाना है, सितंबर इनटेक आ रही है, तो देर मत कीजिए, ये वीडियो एंड तक देखिए कैसे किस तरह से आपको अप्लाई करना है और Study Abroad के लिए जाना है। सो, आप Study Abroad के लिए प्लान कर रहे हो तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। सबसे पहले अगर आपने सोचा है कि आपको बाहर जाना है लेकिन आपके पास कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं है तो आपको होप नहीं छोड़नी है। ये वीडियो आप देखोगे तो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ, अगर आपको कोई भी कंट्री में जाना है तो वो कंट्री के बारे में सबसे पहले इन्फॉर्मेशन लेना स्टार्ट करो, Research करो कि कंट्री कैसी है, ठीक है। उसके बाद जो भी आपको आपके अंदर से जो भी क्वेश्चंस आते हैं वो क्वेश्चंस की इन्फॉर्मेशन एक बार कलेक्ट करना स्टार्ट कर दो। उसके बाद आपको करना है कि जो कंट्री आपने सिलेक्ट कर दी, नेक्स्ट फेज़ आता है आपको वो कॉलेज सिलेक्ट करने का और कोर्स सिलेक्ट करने का। जैसे आप कॉलेज सिलेक्ट करते हो तो कॉलेज आपको सिलेक्ट करने से पहले आपको कोर्स सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो कोर्स सिलेक्ट करते हो तो कोर्स सिलेक्शन के लिए आपको बहुत सारी कॉलेजेस के कोर्सेज़ के साथ हर एक कोर्स को मैच करना पड़ेगा, क्योंकि कॉलेजेस में कोर्सेज़ होते हैं लेकिन उसके नाम कहीं कहीं कभार अलग अलग भी होते हैं और दो तीन कोर्सेज़ मर्ज करके भी उन लोगों ने कोर्स बनाए होते हैं। तो कोर्स आप कॉलेज की पर्टिकुलर वेबसाइट पे जाओ, वहाँ जाके उसका कंटेंट देखो कि आप जिसके लिए अप्लाई करना चाहते हो वो कंटेंट सारे उसमें कवर हो जाते। आपका करियर जो जो भी इंडस्ट्री में आपको बनाना है उस इंडस्ट्री के रिलेटेड कोर्स के अंदर का कंटेंट आ रहा है कि नहीं वो आप देखो। उसके बाद आपको लगता है कि वेबसाइट पे जाके आपको पता चल गया कि कोर्सेज आपने सिलेक्ट कर दे, उसके बाद आपको कॉलेज फ़िल्टर करनी पड़ेगी कि कौन सी कॉलेज में जाना है, और कॉलेज इसी तरह से फ़िल्टर करो ताकि जो भी एकोमोडेशन है रहने के लिए वो भी आपको इजीली मिल जाए। तो नेक्स्ट फेज़ आता है कॉलेज सिलेक्शन के बाद, जो कोर्स सिलेक्ट कर दिया, कॉलेज सिलेक्ट कर दी, उसके बाद बहुत सारी कॉलेजेस ओपन वेबिनार रखती है, वो वेबिनार आप अटेंड करना स्टार्ट करो। जैसे आप वेबिनार अटेंड करते हो तो कॉलेज के बहुत सारे कोऑर्डिनेटर्स होते हैं, एडमिशन्स कमेटी और एडमिन वाले होते हैं, आप उनके साथ वन टू वन कनेक्ट हो जाओ। आपकी जो भी क्वेरीज है, आपको कॉलेज रिलेटेड पूछना है, आपको एडमिशन रिलेटेड पूछना है या कोर्सेज़ के बारे में पूछना है तो वो भी आप कर सकते हो। तो वहाँ पे आपको एक और नेटवर्किंग के लिए मिल जाएगा कि अगर आपने कॉलेज सिलेक्ट कर ही दी है तो वही कॉलेज का आप वेबिनार अटेंड करते हो तो वहाँ जाके जो भी कोऑर्डिनेट से आप यहाँ जो भी कंट्री में बैठ के कनेक्ट हो रहे हो आप वहाँ जाके उनसे भी मिल सकते हो। उसके बाद आपका नेक्स्ट फेज़ आता है, जितने भी फेसबुक पे ग्रुप होते हैं वो ग्रुप में आप कनेक्ट होना स्टार्ट हो जाओ। बहुत सारे फेसबुक पे ग्रुप में कम्युनिटीज़ होती है जिसके अंदर students की होती है, एलुमिनीज होती है, सीनियर्स होते हैं। वो आपको स्टडी के लिए, अकोमोडेशन के लिए और नियर बाय लोकेशन के लिए काफ़ी हेल्प आपको वो फेसबुक जैसे बहुत सारे ग्रुप में से मिलेगी। उसके बाद आपको जॉब के लिए अप्लाई करना है तो वो उसके लिए सबसे पहले यहाँ पे आपको प्रिपेयर होना पड़ेगा। आपको कुकिंग सीखना पड़ेगा, बेसिक कुकिंग, फिर बेसिक स्किल जो वहाँ पे आप सर्वाइव कर सकते हो, लाइक कंप्यूटर है या फिर और भी कुछ जो भी आपको लगता है जो स्किल वहाँ आपने जब जैसे मैंने पहला पॉइंट बताया कि आपको कंट्री के बारे में Research करना है, वो Research में आपको पता होना चाहिए कि कौन कौन सी स्किल है वहाँ जाके आप वो इनमें से कोई एक स्किल आप यहाँ से डेवलप करके X Y Z country select करके वहाँ पे वो स्किल को यूटिलाइज़ करके आप वहाँ पे आपका जो भी पार्ट टाइम जॉब होती है स्टडी के साथ वो आप कर सकते हो। उसके बाद आपको करना है एडमिशन्स के लिए अप्लाई करने के लिए सबसे पहला पॉइंट आता है आपके एकेडमिक्स जो भी अभी तक के जो रिकॉर्ड है उसको प्रॉपर रखना पड़ेगा, क्योंकि एकेडमिक रिकॉर्ड आपके जितने अच्छे होंगे, आपके जो मार्कशीट वगैरह होती है वो प्रॉपर होंगे तो कॉलेज में एक्सेप्ट करने में ईजी हो जाएगा, बिकॉज ऑफ आपका एकेडमिक रिपोर्ट बहुत अच्छा है। मीनवाइल आपको प्रिपरेशन करनी है इंग्लिश के लिए, जैसे कि आपने कंट्री सिलेक्ट कर दी तो आपको पता चल गया होगा कि ओवरसीज़ में जाने के लिए इंग्लिश मैंडेटरी होता है, तो आप इंग्लिश के कोचिंग लेना स्टार्ट कर दो। और उसके साथ साथ आपको दो चीज़ों का सब प्रिपरेशन साथ में करना पड़ेगा, एक L O R and S O P, letter of recommendation and statement of purpose, ये दोनों का प्रिपरेशन करके आपके पास हैंडी होना चाहिए। और मीनवाइल अगर आपकी जो आगे के सारे प्रोसेस स्टेप्स आपने फॉलो कर दिए हैं तो अगर लोन के लिए अप्लाई करते हो तो लोन के लिए आपको गवर्नमेंट लोन के लिए अप्लाई कर रहे हो या फिर कोई बैंक से लोन ले रहे हो तो दोनों लोन लोन के लिए जो जो डॉक्यूमेंट्स है वो डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करना स्टार्ट कर दो, ताकि जो जो भी एप्लीकेशन देते हो वो एप्लीकेशन के हिसाब से आपके पास वो डॉक्यूमेंट हैंडी होने चाहिए। उसके बाद आपको लगता है कि आपका सारा प्रिपरेशन हो गया है, आगे के सारे स्टेप आपने फॉलो कर दिए हैं, उसके बाद आपको कॉलेज के अंदर फाइनल मेल करना रहता है कि आप कौन, कौन सी कॉलेज में एडमिशन्स के लिए अप्लाई करते हो। वो एप्लीकेशन विथ आपका रेज्यूम वो आपको कॉलेज में भेजना पड़ेगा, ताकि वहाँ पे ये सारे डॉक्यूमेंट के साथ वो एक्सेप्ट हो जाता है तो आपका एक टास्क कंप्लीट हो जाता है। और ये जर्नी के साथ साथ आपको इंग्लिश आप इम्प्रूव करने के लिए जो भी एग्ज़ाम एग्ज़ामिनेशंस होते हैं, लाइक आईएल्स होती है या टॉफेल होता है, जीआरई होता है, वो भी प्रिपरेशन करके उसके भी जो भी स्कोर कार्ड होते हैं या बैंड होते हैं वो भी आपको ऐड करना रहता है, ताकि कोई भी कॉलेज इजीली आपके इंग्लिश स्किल के रिज़ल्ट के बेस पे या फिर आपके जो भी मार्क्स आते हैं या फिर जो भी बैंड आते हैं उसके हिसाब से आपका एक और बेनिफिट हो जाएगा इंग्लिश प्रोफिशिएंसी का, ताकि आपको एडमिशन मिलने में और भी इजी हो जाए। तो ये पूरा प्रोसेस मैंने आपको बता दिया स्टार्टिंग से एंड तक। अगर आपको इसके अंदर कोई भी हमारी हेल्प चाहिए तो कमेंट में हमें ज़रूर बताना। मैं हूँ मयूरी, साइनिंग ऑफ, जय हिंद।